हाँ तो जी, राम राम जैन सबको, क्या हाल है सबके? उम्मीद करता हूँ सब बढ़िया होंगे। तो कल और परसों के वीडियो में जो मैंने आप लोग को विजुअल्स दिखाए थे, जब पाकिस्तान की टीम इंडिया में लैंड की थी और जो हैदराबाद से जो विजुअल्स आए थे, बहुत ही हार्ट वार्मिंग जेस्चर्स जो हम भारतवासियों ने शो किए थे पाकिस्तान टीम को, जब वो एयरपोर्ट पे लैंड किए थे, राजीव गांधी इंटरनेशनल एयरपोर्ट हैदराबाद में लैंड किए थे तो हम सबने दिल खोल के उनका इस्तकबाल किया था, दिल खोल के उनका स्वागत किया था हमारे भारत देश में कि उनका स्वागत है। यहाँ की हॉस्पिटल हॉस्पिटैलिटी को एंजॉय कीजिए, यहाँ की रहन सहन को आप एंजॉय कीजिए, फूड एंजॉय कीजिए, यहाँ का माहौल आप एंजॉय कीजिए। बट वो बोलते हैं ना, एक कहावत है अब हमारी हिंदी भाषा में कि कुत्तों को घी हज़म नहीं होता है। देखिए, ये वर्ड आपको मेरे हार्श लगेंगे, बट ये कहावत इस वीडियो में बिल्कुल 110% सूट करती है कि कुत्तों को घी हजम नहीं होता है। जो इज्जत हमने एज ए भारतीय, एज ए इंडियन हमने पाकिस्तान टीम को दी, हमें बदले में क्या मिलता है? पीसीबी के चेयरमैन ज़का अशरफ कल मीडिया में लाइव आके ये बयान देते हैं कि प्लेयर्स को हमने कॉन्ट्रैक्ट रिन्यू किया है, इतना कॉन्ट्रैक्ट दिया है, वो दुश्मन मुल्क में जाके खेलेंगे।
कॉन्ट्रैक्ट्स दिए हैं। मैं ख्याल ये पाकिस्तान की हिस्ट्री में इतने पैसे कभी नहीं कभी नहीं मिले जितने मैंने उनको दिए। क्योंकि मेरा मकसद एक ही था कि हमारे जितने प्लेयर्स हैं, ये मुराल इनका अप होना चाहिए। जब ये किसी दुश्मन मुल्क में या किसी जगह भी खेलने जाएं जहाँ कंपटीशन हो रहा है।
I mean are you mad? तुमने क्या बोला है तुम्हारे मुंह से? तुमने खुद सुने क्या बोला तुमने? You said, you just said दुश्मन मुल्क। देखो, हमने ये हमारी मेहमान नवाजी है, ये हमारा अतिथि देवो भव का जो हमारा नारा है, हमें बचपन से सिखाया गया अतिथि हमारे भगवान होते हैं। ये हमने हमारे जेस्चर उनके लिए शो किया और ये हम ये नहीं बोल रहे कि हमें ये शो नहीं करना चाहिए था। हम आज भी आओगे शो करेंगे, कल भी आओगे शो करेंगे, बट अगर तुम वहाँ से बैठ के अगर तुम ये बोलोगे कि तुम दुश्मन मुल्क में जा रहे हो, भाई कोई दुश्मन मुल्क नहीं है, ठीक है, पहली बात तो ये। सेकंड, तुम पीसीबी के चेयरमैन हो, वो बात अलग है, तुम ऑनरेबल चेयरमैन हो, तुम्हारी भी पोस्ट अभी तक कंफर्म नहीं है पीसीबी के अंदर, ठीक है, तुम चेयरमैन हो, तुम इतनी बड़ी पोस्ट पे बैठ के तुम मीडिया के ऊपर जाके ये बोल रहे हो कि भारत की तुम दुश्मन मुल्क में जाके उनके कॉन्ट्रैक्ट रिन्यू करके तुमने एक मोटिवेट किया है उनको खेलने के लिए कि दुश्मन मुल्क में जाके जीते। अरे मैड ब्रो, दुश्मन मुल्क, सीरियसली तुम जो बोल रहे हो तुम्हारे मुंह में जा रही है वो बात या तुम्हारे दिमाग में जा रही है वो? तुम क्या बोल रहे हो क्या नहीं। एक तो भाई ये तुम गांजा फूकना बंद कर दो, ठीक है ना। ये जो तुम सस्ते नशे फूक के जो तुम बोलते हो ना, बयानबाजी करते हो, पहली बात तो ये तुम उसको बोलना बंद कर दो, तुम उसको फूकना बंद कर दो। तुम्हारा दिमाग सेंटर में आएगा, तुम क्या बोल रहे हो वो बात तुम तक पहले जाएगी। मतलब जो तुम बोल रहे हो तुमको कुछ नहीं पता क्या बोल रहे हो। दुश्मन ब्रो, हमने उनका स्वागत किया, इंडिया में आए हो, we welcome by our open arms and you said we are दुश्मन। अरे क्रेजी मैन, मतलब तुम क्या बोल रहे हो क्या नहीं, तुम्हारे मन के अंदर भी ये बात जा रही है। और अभी वैसे भी कुछ एक दो महीने में तुम्हारे पीसीबी के दोबारा इलेक्शंस होंगे और दोबारा तुम्हारा चेयरमैन चुना जाएगा। हर दूसरे महीने में तो तुम्हारा चेयरमैन डाउन हो जाता है, कभी तुम बनते हो, कभी तीसरा बनता है, कभी रवि रमीज़ राजा बनता है। रमीज़ राजा से याद आई, रमीज़ राजा जब चेयरमैन था तो उसने क्या बोला था, अगर भारत की टीम एशिया कप में पाकिस्तान नहीं आती, हम पाकिस्तानी टीम को नहीं भेजेंगे इंडिया में। अब वो खुद आज स्टार स्पोर्ट्स पे बैठ के कमेंट्रियाँ किए जा रहे हैं। भाई देखो, जो तुम बोलते हो ना वो पहले खुद पे इम्प्लीमेंट किया करो कि हम जो बोल रहे हैं वो कल को हमको भी इम्प्लीमेंट करना पड़ेगा। कि हम जो बोल रहे हैं कि अगर तुम नहीं आओगे तो हम नहीं जाएंगे, तो भाई तू क्यों आया आज, क्यों आया इंडिया में कमेंट्री करने? हमने बुलाया तेरे को कि इंडिया में तू आ कमेंट्री कर, ठीक है। मेरे को पता है तुमको वहाँ पे जाके बयानबाजी करने रहते हैं, ठीक है, कि अपने देश वालों को ये बताना कि भाई हम हमारी टीम के लिए ये कर रहे हैं, but deep down deep down in the heart तुमको भी पता है कि भाई तुम्हें पैसे से मतलब है, ठीक है। सौ बात की एक बात, तुम्हें मतलब है पैसों से, तुम्हें जो पैसे देगा तुम कुत्ते की तरह दुम उठा के जाओगे उनके पास, ठीक है। तुमने ये पिछले डेढ़ महीने में बयान दिया था, डेढ़ या दो महीने पहले जब एशिया कप का ये हुआ था कि इंडिया टीम पाकिस्तान में लैंड नहीं करेगी, तो तुमने ये बयान दिया था ना कि इंडिया अगर पाकिस्तान में लैंड नहीं करती तो हम भी वर्ल्ड कप के लिए नहीं जाएंगे इंडिया में। पाकिस्तान टीम भी इंडिया आ गई और तुम भी झक मार के इंडिया में आए हो। क्यों आए हो? तुम्हें पैसे मिल रहे हैं, स्टार स्पोर्ट्स वाले पैसे दे रहे हैं तुम्हें, तो तुम भी दुम हिला हिला के आओगे भाई, ठीक है। पहली बात तो ये, जो तुम बोलते हो ना वो खुद इम्प्लीमेंट किया करो, ठीक है। जो तुम बोलते हो वो तो मैं करता नहीं हूँ, जो मैं नहीं बोलता वो तो मैं करता ही नहीं हूँ। इनका ये चलता है। वो वाली आजकल मीम वायरल हुई है ना, वो बच्चे वाली, मैं जो बोलता हूँ वो करता हूँ, नहीं कुछ भी नहीं करता। हाँ
मैं बोलता नहीं, करके नहीं दिखाता, कुछ भी नहीं करता।
करके दिखाता हूँ। फिर?
हाँ एग्जैक्टली इनका सेम वही है, ये जो बोलते हैं वो कुछ करते ही नहीं है। मतलब इनका पीसीबी का चेयरमैन आके ये बोलता है कि हम दुश्मन मुल्क में जा रहे हैं तो हमने प्लेयर्स की फीस कॉन्ट्रैक्ट रिन्यू कर दिया है, दो सौ दो सौ परसेंट उनके इंक्रीमेंट दे दिए ताकि वो दुश्मन मुल्क में जाके जीत जाए। ब्रो जीतो हारो वो मैच का पार्ट है, बट तुम्हें दुश्मन मुल्क बोलने का कोई हक नहीं है, समझ में आई। फिर तुम्हारा ex PCB chairman Ramiz Raja जो बोलता है कि एशिया कप में तुम पाकिस्तान में नहीं आओगे तो हम भी नहीं आएंगे इंडिया में, तू भी आया तेरी टीम भी आई, ठीक है। एक तो उछलना कम किया करो, ठीक है। बैठते हो जब तुम पोस्ट पे जाते हो ना किसी भी ऊंची पोस्ट में, तो वहाँ पे उछलना कम करना पड़ता है, ठीक है।
क्योंकि अगर उछलोगे कम तो जब नीचे गिरोगे ना तब दर्द कम होगा, ठीक है? और ज़्यादा उछलोगे, जब नीचे गिरोगे ना तो बहुत ज़्यादा दुखता है, ठीक है ना? तो ये थोड़ी सी वो भी तुम इसके अंदर दिमाग में डाल लो। और तीसरी खबर ये कि पाकिस्तान मीडिया में ये चल रहा है, जब वो लोग लैंड किए थे पाकिस्तान की टीम इंडिया में तो उनको कुछ मेन्यूज़ वगैरह प्रोवाइड किए गए थे, फूड वगैरह। तो उसमें पाकिस्तान में ये न्यूज़ चल रही है कि इंडिया वाले बीफ प्रोवाइड नहीं कर रहे। Bro we are Hindu we don't promote beef we are banning beef all over India and we support that ये हमारे धर्म में हम बीफ प्रोवाइड नहीं करते, ठीक है? ये बात तुमको भी पता है बट इसकी न्यूज़ बनाने की कोई वो नहीं होती, ठीक है? जहाँ देखा कुछ भी, वहाँ तुम्हें बस पीआर पीआर टीम चलने दो टीआरपी चाहिए। Bro we don't provide beefs because we are Sanatani we are Hindus we worship cow okay समझ में आ गई? इससे ज़्यादा फालतू नहीं बोलने वाला, क्योंकि इससे ज़्यादा डिजर्व नहीं करते हो तुम। तो अनपढ़ मीडिया है, इनकी अनपढ़ गवार जाहिल मीडिया। ये पहले भी मैं बोल चुका हूँ, अब भी बोल रहा हूँ। Bro get good ji ji get good please ठीक है ना? और अभी वार्म अप के मैचेस भी चल रहे हैं। अफ़गानिस्तान का मैच अबेंडेंड हो गया बारिश की वजह से गुवाहाटी में। और श्रीलंका बांग्लादेश का मैच चल रहा है। श्रीलंका ने आई थिंक 264 का टारगेट दिया है। I think Bangladesh easily chase कर लेगी। अभी मैंने स्कोर देखा था 190 पे तीन थे। और पाकिस्तान ने भी अच्छा टारगेट दिया 354 रन्स का टारगेट दिया। रिजवान ने 100 मारा, Babar Azam 80 plus score Saud Shakeel I think 50 मार के गया है। और बट न्यूजीलैंड चेस कर रही है, बीस बाईस ओवर छब्बीस सत्ताईस ओवर में उनने भी एक सौ नब्बे कुछ ऐसे जड़ दिए तीन विकेट के नुकसान पे। तो काफ़ी क्लोज मैच जा रहे हैं, देखते हैं क्या रहते हैं क्या नहीं। बट बयानबाजी देना बंद करो, ठीक है? जितना गूदा रहता है उतना बयानबाजी किया करो, उससे ज़्यादा मत फैला करो, क्योंकि जो ज़्यादा फैलता है उसकी ज़्यादा फटती है। समझ में आई बात? तो इसी जुमले में हम लेते हैं इस वीडियो से अलविदा। तब तक के लिए बाय बाय, जय हिंद। सब ख्याल रखें, वीडियो पसंद आई तो लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करें और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।